नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल AM CLASSES में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अपना CIBIL score कैसे चेक करते हैं और अपना CIBIL score free of cost कैसे चेक करेंगे। साथ ही साथ हम जानेंगे कि आपका CIBIL score अगर ख़राब हुआ है तो क्यों ख़राब हुआ है और आपका CIBIL score अच्छा है तो किन कारणों से अच्छा है। इससे संबंधित कई जानकारियां हैं CIBIL score के बारे में जो हम इस वीडियो में जानेंगे, क्योंकि आज के डेट में CIBIL score एक डॉक्यूमेंट के रूप में है। जितना बाकी डॉक्यूमेंट्स आपका इंपॉर्टेंट है उतना ही इंपॉर्टेंट आपका CIBIL score है, या यह कहें कि CIBIL score बाकी अन्य डॉक्यूमेंट से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आजकल बैंक में आजकल बैंक में लोन लेने के लिए आपका कैरेक्टर नहीं, आपका CIBIL score देखा जाता है। तो CIBIL score को मेंटेन रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया है आज के डेट में। तो आप अपना CIBIL score को बनाए रखिए और कैसे बनाए रखेंगे यह भी जानेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को अभी subscribe करके बेल आइकन को ऑल ऑप्शन पे ऑन कर लीजिए, ताकि कोई भी इस प्रकार के लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप हर जानकारी से रूबरू होते रहें। तो दोस्तों, हम बात कर रहे थे CIBIL score के। CIBIL score को चेक करने का कई तरीका है, कई प्लेटफॉर्म है जहां पे आप चेक करते हैं, लेकिन मैं ऐसे एक प्लेटफॉर्म के बारे में बताऊंगा जहां पे आप CIBIL score को फ्री ऑफ कॉस्ट चेक कर सकते हैं। साथ ही साथ यह भी देख सकते हैं कि वहां पे आपका कोई अन्य लोन आपके नाम से तो नहीं चल रहा है। इसके लिए आपके पास पैन कार्ड होना बहुत ही ज़रूरी है और आप जो भी एप्लीकेशन, जो भी प्लेटफॉर्म यूज करते हैं वह आपके पैन कार्ड से लिंक होना भी काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। तो चलते हैं इन चीज़ों को जानने के लिए अपने मोबाइल स्क्रीन पे, जहां पे हम सीखेंगे कि अपना CIBIL score कैसे चेक करते हैं।
तो दोस्तों, मैं आ चुका हूं अपने मोबाइल स्क्रीन पे। इसी प्रकार आप अपने मोबाइल स्क्रीन पे आ जाएंगे और अब हम चेक करेंगे और सीखेंगे कि हम अपना CIBIL score कैसे चेक करेंगे। इसके लिए आपके फ़ोन पे कुछ एप्लीकेशंस के होने बहुत ही आवश्यक है, लेकिन मैं जिस एप्लीकेशन का बात करता हूं वह एप्लीकेशन जो है बाकी अन्य एप्लीकेशन से काफ़ी इम्पोर्टेंट और अच्छा है। वहाँ पे आपको CIBIL score में काफ़ी चीज़ें दिखाई जाती है जो अन्य प्लेटफॉर्म पे नहीं दिखाया जाता है। आप अपना CIBIL score Google Pay, PhonePe, Paytm, Amazon कहीं पर भी चेक कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप अपने गूगल पे पे गूगल पे पे आप अपना अकाउंट बनाएं और वहां पे जाके आप अपना CIBIL score चेक करें। तो मैं अपना गूगल पे एप्लीकेशंस को ऑन कर लेता हूं। गूगल पे एप्लीकेशन को ऑन कर लिया है। इस प्रकार का इंटरफेस जो है वो आपका खुल के सामने आएगा जब आप गूगल पे को लॉगिन करेंगे। गूगल पे को लॉगिन करने के बाद आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो इस प्रकार का इंटरफेस सामने आएगा आपका। आप नीचे स्क्रॉल करते हुए जाएंगे तो नीचे देखिए लिखा हुआ है, आप देख रहे होंगे यहाँ लिखा हुआ चेक your CIBIL score. क्या लिखा हुआ है? चेक your CIBIL score. तो आप इसी पे क्लिक करेंगे। चलिए हम क्लिक कर लेते हैं।
इस प्रकार से क्लिक करने से आपका जो है इस प्रकार का कुछ इंटरफेस खुल के सामने आएगा। देखिए यहाँ पे मेरा जो CIBIL score है वह 750 है, यानी कि CIBIL score जो है कम से कम 300 से 300, यहाँ 300 से 900 तक हो सकता है। अगर आपका 900 तक एप्लीकेशन मतलब कि 700 से ऊपर है तो आपका CIBIL score कुछ अच्छा माना जाता है, लेकिन 800 से ऊपर जो है बेस्ट CIBIL score माना जाता है। तो मेरा CIBIL score जो है आज के डेट में 750 है, आपका CIBIL score यहीं पे शो करेगा। लेकिन इसके अलावा आप नीचे आएंगे, इसके अलावा जब आप इसको नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आप कुछ और चीज़ें जो है जान पाएंगे। जैसे कि आप अपना CIBIL score देखने के लिए यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देखिए कि लिखा हुआ रिपोर्ट, सी फुल रिपोर्ट, आप यहाँ पे CIBIL score के बारे में पूरा रिपोर्ट भी देख सकते हैं। यह बिल्कुल ही फ्री ऑफ कॉस्ट है और आपको सही जानकारी दी जाएगी। तो आप इस पर क्लिक कर लेंगे। जैसे आप इसको क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि इस प्रकार का इंटरफेस खुल के सामने आया आ रहा है। यहाँ पे आप जो है देख पाएंगे कि आपका CIBIL score 750 तो है ही, साथ ही साथ आप इसको भी ई करेंगे तो यहाँ पे एक ग्राफ खुल के आएगा। ग्राफ में आपको दिखेगा कि यहाँ पर भी 750 ही है। साथ ही साथ आप इसको स्क्रॉल डाउन करके नीचे चलेंगे तो आप एक चीज़ देख पाएंगे कि लिखा हुआ है कि व्हाट्स इम्पैक्टिंग योर स्कोर, मतलब कि क्या क्या है जो आपके CIBIL score को इम्पैक्ट करती है, आपके CIBIL score को प्रभाव डालती है, या तो ख़राब करती है या तो अच्छा करती है। तो हम देखेंगे यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, कई चीज़ें हैं यहाँ पे CIBIL score को इम्पैक्ट करने वाले, जैसे कि आपका पेमेंट हिस्ट्री, पेमेंट हिस्ट्री है, आपका क्रेडिट कार्ड है, आपका क्रेडिट कार्ड है, या फिर अन्य चीज़ें भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। चलिए हम देखते हैं एक एक करके पेमेंट हिस्ट्री में। पेमेंट हिस्ट्री में जब हम ऑन करते हैं तो मेरे नाम से कई क्रेडिट कार्ड्स हैं, तो आप यहाँ पे देख पाएंगे कि आईसीआईसीआई बैंक के क्रेडिट कार्ड हैं, एसबीआई के हैं, और एक क्यूर व्यासा बैंक के में जो है मेरा लोन चल रहा है तो उसका है, और मैं जो अमेजन वॉलेट यूज करता हूँ उसका है, एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक के क्रेडिट कार्ड है, आईएफसीडी बैंक से जो मैंने पर्सनल लोन लिया था उसका रिकॉर्ड है, एचडीएफसी जो नीचे भी दिखाया गया है एचडीएफसी का। ये सारे चीज़ आपको भी अगर आपने किया है या तो लिया है तो ये सभी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाई देगा। तो अब आप इस पर एक एक करके अगर क्लिक करेंगे तो आप देख पाएंगे कि आप में किसका CIBIL score, किस में आपका CIBIL score अच्छा था और किस में ख़राब था। चलिए हम पहले को चेक कर क्लिक कर लेते हैं। मैंने आईसीआईसीआई बैंक के क्रेडिट कार्ड के को ऑन कर लिया है तो इसमें दिख रहा है, देखिए यहाँ पे देखने वाली बात यह है, देखिए यहाँ पे नीचे नीचे है कि ऑन टाइम, कि आपने ऑन टाइम क्या पेमेंट किया है, लेट टाइम यानी लेट क्या क्या किया, रिपोर्ट किया है या डिस्प्यूटेड क्या है आपके CIBIL score में, किसने डिस्प्यूट डाला है, ये सब चीज़ चेक कर सकते हैं। अगर आप CIBIL score अच्छा रखना चाहते हैं तो आपका जो भी क्रेडिट कार्ड का बिल है, लोन का ईएमआई है या अन्य चीज़ जो कि संबंधित है, वह आपका अच्छा होना चाहिए। मतलब कि आपको टाइम टू टाइम आपको पेमेंट करना है। आपका ईएमआई, आपका क्रेडिट कार्ड का ईएमआई हो, चाहे आपका bank loan का ईएमआई हो, या फिर आपका क्रेडिट कार्ड का जो आपका जो भी मंथली आपके ड्यूज हैं उसे टाइम पे अगर आप पेड करते हैं तो आपका CIBIL score अच्छा रहेगा। अगर आप अपने लोन को टाइम टू टाइम पेड करते हैं तो आपका CIBIL score अच्छा रहेगा। अब देखिए मेरा CIBIL score 750 है। मेरा CIBIL score क्यों ख़राब है? क्योंकि मैंने जो है एक इस लोन में दो इंस्टॉलमेंट, इस लोन पे जो है मैंने दो इंस्टॉलमेंट मैंने टाइम से जमा नहीं किया। यहाँ पे देख रहे होंगे, यहाँ लिखा हुआ है टू लेट पेमेंट, ठीक है, टू लेट पेमेंट्स हैं, जिसके कारण मेरा CIBIL CIBIL score ख़राब हुआ है। लोन में मैंने दो टाइम से मैं पे पेमेंट नहीं कर पाया, जिसके कारण से दो मेरा ख़राब हो गया। और एक क्रेडिट कार्ड का भी बिल जो है मैं टाइम से पे नहीं कर पाया, जिसके कारण से मेरा जो CIBIL score है वह ख़राब हो गया। इसी प्रकार से आप जो है किसी भी चीज़ों को एक एक करके ओपन करके आप अपना सब कुछ देख सकते हैं। तो CIBIL score जब चेक कर लेंगे तो आपको यहाँ पे सब कुछ पता चल जाएगा। साथ ही साथ यह भी पता चल जाएगा आपको, अगर कोई फ्रॉड लोन आपके पैन कार्ड पे चल रहा है, आपके नाम से चल रहा है, तो वह भी आपको यहाँ पे शो कर जाएगा और आप देख पाएंगे कि आप के नाम से कौन-कौन सा लोन, कौन-कौन सा क्रेडिट कार्ड चल रहा है, कौन-कौन सा क्रेडिट कार्ड बंद है, ये सभी चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं, जान सकते हैं। यहाँ पे देखिए पेमेंट ऑन टाइम का जो है दिखा रहा है 98.73% जो है चीज़ें दिखा रहा है कि मैंने पेमेंट ऑन टाइम किया है। यानी कि एक सौ अभी तक के मेरे एक सौ सत्तावन पेमेंट्स थे, जिसमें मैंने 155 पेमेंट्स को ऑन टाइम किया है, जिसके कारण मेरा जो स्कोर है वह फेयर है, ठीक है, फेयर है, साफ़ सुथरा है, यानी कि मेरा बेस्ट नहीं है, बहुत अच्छा स्कोर नहीं है, बस ये है कि मुझे अच्छी तरह से लोन मिल सकता है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि यह जानकारी जो थी वो आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित हुई होगी और आपको आगे इन फ्यूचर में आपको काफ़ी मदद करेगा। और मैं आपको यह सजेस्ट करूंगा कि आप अपना CIBIL score फेयर ही रखें, ताकि आपको आपके दिक्कत पे आपको कोई भी लोन आसानी से मिल जाए। तो भी तो, तो दोस्तों यह मेहनत आपको कैसा लगा तो like करके ज़रूर बताइएगा। कोई भी जानकारी, कोई भी इशूज़ हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछना मत भूलिए। वीडियो को अपने दोस्तों, अपने परिवार के सदस्यों के साथ भी शेयर कीजिए, ताकि उसे भी जो है इसकी जानकारी मिल सके, वह भी अपना CIBIL score अच्छा रखे। और चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा, ताकि इसके बाद जो भी मैं जानकारी वाला वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको डायरेक्ट ही मिल जाए। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।